Competition Hub के वीडियो लेक्षर में स्वागत है students आपका और आज मैं आपको जारखंड SSC के बारे में बताऊंगा जो लोग जारखंड SSC का फॉर्म भरे होंगे तो उनके लिए बहुत ही एक अच्छा मौका है गोल्डेन चांस है आप किस परकार से तैयारी करेंगे कि 100% आपको result मिल जाएगा तो students अगर आपने मेरे चैनल को subscribe नहीं किया है तो जरूर आप चैनल को subscribe कर लें जारखंड से related जितनी भी जानकारियां होगी जारखंड SSC से related मैं आपको video lecture के माध्यम से देता रहूँगा और अगर आपको अच्छा लगता है तो like even subscribe जरूर करें तो आज सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि इसका syllabus क्या हो और आपको तैयारी किस परकार से करना और exam में किस परकार के questions वहाँ पे पूछे जाएंगे आप चैनल को देखते हैं तो आपको जरूर अच्छा लगेगा तो आप एक बार जरूर मेरे चैनल को देखें तो चलिए सबसे पहले मैं आपको बता दूँ जारखंट SSC का जो परिक्षा का स्वरूप है वह किस परकार का है तो यहाँ पर देखें students जो परिक्षा का स्वरूप होगा वो में रूप से परिक्षा को दो चरणों में लिया जाएगा पहला होगा आपका प्रारंभीक परिक्षा जिसको आप PT बोलेंगे दूसरा होगा मुख परिक्षा जिसको आप MENS बोलेंगे तो परारंबिक परिक्षा में क्या क्या पूछा जाएगा उसके बारे में जानेए सबसे पहले क्योंकि पहला आपका target होना चाहिए परारंबिक परिक्षा कि किस परकार से आप परारंबिक परिक्षा को उत्तिर्ण करें ठीक है students तो सबसे पहले आप target रखें कि प्रारंबिक परिक्षा को किस परकार से पास किया जाए तो प्रारंबिक परिक्षा में देखिए students यहाँ पे किस परकार के syllabus है तो यहाँ पे देखिए समान ग्यान से समंदित इस परिक्षा में निमलिखित विश्यों से समंदित बहु विकल्पी है उत्तर आधारित प्रस्न पूछे जाते हैं इस परिक्षा की अबधी स्टुएंट्स दो घंटे की होगी और दो घंटे में आपको 120, 120 questions बनाने हैं जिसमें समान अध्यान जीके से आपका 130 questions होगें तो जीके में आपका पूरे इतिहास का हो गया, जोगरफी हो गया, सिविक्स हो गया, भुगोल हो गया, प्रियावरेन हो गया, सुतंता अबाद का सुतंता, खेल-खिलारी, महत पूर्ण घटना आएं, इतिहास, भुगोल, यानि जो आपका शमिदान है, राज वरस्ता है science के questions हैं, वहां से भी आपको आ सकते हैं, तो ये समान अध्यन का topic होगा, यहां से आपके exam में 30 questions पूछे जाएंगे, अगर आप धंग से पढ़ते हैं, अगर मेरा video lecture भी देखते हैं, तो आपको जरूर फाइदा होगा, यहां से आप 30 में, नहीं तो कम से कम 25 पलस आप बना सकते हैं students, तो थोड़ा आप video lectures के माध्यम से देखिए और समझेए, उसके बाद देखें के दूसरा है, जारखंड से समंधित ग्यान, तो जारखंड के बारे में पूछेगा यहां पे जारखंड में कितने जिले हैं, जारखंड राज के बारे में, वहां की खनीश अंपदा के बारे में, वहां का साहित के बारे में, उनकी खेल-खिलारी के बारे में, बैक्तित्तु किसी विसेश नागरिक के बारे में, या राष्टिय या अंतराष्टिय पे जारखंड का महत्त के बारे में जारखंड की सब्विता संस्किर्थी के बारे में भासा के बारे में अस्थान के बारे में खनीज, पदार्त, उद्योग, वुगोलिक, इस्थिती के बारे में यहां से questions जारखंड के पूछे जाएंगे गया बेस्यों प्रोपोर्शन हो गया और उसके बाद टाइमेंड वर्क है तो अंक गनित आप एक बार अच्छे से ज़ूर देख लेख लेख लेए सिंप्लिफिकेशन से हैं तो यहां से कुश्चन से आएंगे टाइमेंड डिस्टेंस हो गया स्टुजेंस उसके बाद बीज करेंगे तो आपका मैत बन जाएन तो आप तो आप जो आप एससी का लेवल है डिजनिंग का वही ककोच्चन से पुछे जाएंगे यहसे अंक गनिति है तरक सक्ति श्रीज का कोच्चन coding decoding का questions होंगे और उसके बाद उसमें आप silogizm होगा एकाठो उसके बाद जो भी figure से related questions रहते हैं तो वो सब questions होंगे तो एक बार आप जरूर reasoning को अच्छे से देख लें उसके बाद computer ग्यान students computer ग्यान भी यहां पर पूर्ण है आपके लिए क्योंकि अगर आप एक बार अच्छे से computer ग्यान पढ़ते हैं तो आप अराम से 20 questions कर लेंगे और मेरे video lectures में आपको computer भी मैंने बताया है तो मेरे channel को आप subscribe करेंगे तो अगर आप मेरे channel पर जाएंगे तो आप यह सारे video lectures को देख सकते हैं topic wise तो आप जरूर देखें और आप exam में जरूर सफल होईएगा students ठीक है students तो यह था आपका PT का total 120 questions पुछे जाएंगे इसमें आपको 30% questions के देखें questions लाने होगे आपको answers मतलब सही questions तो यह 30% second के लिए चलिए 120 questions है तो cut off होगा उस पे जितना चला जाए cut off चलिए उसके बाद होगा आपका मुख परिक्चा मिन्स एक्जाम होगा students उसके अंतरगत क्या है वो देखिए देखें मुख परिक्चा के 3% पत्र होगे students 3% पत्र एक नहीं 3% पत्र होगे परते एक पत्र पत्र की अबदी 2 घंटे की होगी तीन तीन अंक होगे जो अंक होगे students जो परसन पत्र के वो तीन अंक होगे अगर आप सही करते है तो तीन अंक मिलेंगे अगर आप उत्तर गलत देते हैं तो वहां से आपका 1 अंक की ठीक है स्टुएंट्स उसके बाद देखिए पत्र वन विसे भासा ज्यान पत्र वन में पूछा जाएगा जिसके अंतरगरत हिंदी भासा के ज्यान के 60 प्रस्ण हिंदी एवं अंग्रेजी परतेक में अनुचेद अधारित 20 एवं व्याकरन अधारित 40 प्रस्ण होंगे तो अ चर्चा करते हैं पत्र दो में क्या होगा उसके बारे में देखिए लेकिन आपको एक बात और ज्यान रखना कि मेंस में सभी टॉपिक या सभी पेपर में आपको देखिए यहां पे इस परिक्षा में उत्रिन होने के लिए 30% निउन्तम अहरतांक निर्धारित रहेगा नि प्राप्त अंक मेधा निर्धारन के लिए नहीं जोड़ा जाएगा तो अगर आप यहां पे 30 परसेंट से 120 का 30 परसेंट मान के चलिए वही 36 के आसपास हुआ अगर उससे अगर आप कम लाते हैं तो आपका मेधा सूची नहीं बनाया जाएगा आप और सफल हो जाईएगा ठीक है स्टुडेंट्स तो आपको मेंस में परतेक पेपर में आपको 30 परसेंट नमबर लाना बहुत ही जरूरी है आप लाएंगे तबी आपका जो है मेध लिष्ट बनेगा अनदर वाइज अगर आप नहीं लाते हैं किसी भी सब्जेक्ट में अगर 30 परसेंट नहीं कर प उसके बाद आपका संथाली जो कि वहां का चत्रिय भासा है जारखंड का संथाली बंगाली मुंडारी मुंडा हो खरिया कुरुप उराओ भी इसको बोलते हैं कुर्माली खोर्ठा नागपूरी पंच परगणिया उर्या संस्कीत में से किसी एक भासा की परिक्षा पिये उत्तर अधारित प्रस्न पत्र पूछे जाएंगे यानि अब्जेक्टिब्स कोस्चन्स आपके 100 होंगे यहां पे जो की आपके हिंदी अंग्रेजी कोई भी एक भासा आप ले सकते हैं उस तो आप देखिए पत्र तीन के बारे में जाने पत्र तीन में क्या होगा इ एबं विसे प्रस्नों की संख्या अधो लिखित होगी जो विसे प्रस्न होगा उसकी संख्या अधो लिखित होगी जैसे यहां पे देखिए स्टुडेंट समान अध्यान से आपका कोस्चन्स आएगा 30 प्रस्न फिर से आपका समान अध्यान जेन नोलेज जी के हिस्टी जो जो भी है आपका economics यहां से questions 30% आएंगे जारखंड राज से समंदित जो की ज्यान है जारखंड के बारे में ज्यान है यानि जारखंड की सब्विता संस्कृति भासा अस्थान खान खरी उद्योग भोगोल इतियास जो जारखंड का इतियास है राष्टिय आंदोलन में सब्सक्राइब करें अगर आपको कोई वीडियो का डिमांड होता है कोई टॉपिक का तो आप हमसे कर सकते हैं तो मेरे साइट पे जाके आप जो भी यूटूब वीडियो के नीचे में आप लिक के आप मेसेज कर सकते हैं स्टुजेंट्स तो मैं आपके अनुशार आपका वीडियो बनाता रहूँगा जो कि आपको हेल्फुल होगा आप लगातार वीडियो चैनल को देखते रहे हैं और लाइक एम सब्सक्राइब करना नहीं बूलिए स्टुडेंट्स अगर आप सब्सक्राइब करेंगे तो आपको नोटिफिकेशन के रूप में मेरा जो भी हर एक वीडियो आपको मिलता रहेगा जो कि आपके लिए बहुत ही लाबदायक होगा थैंक यू सो मच वाचिंग फॉर दिस वीडियो